दोस्तों नमस्कार, मैं संजय मग्गू और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। हरियाणा के अंदर सरकार बनाने के बाद भारतीय जनता पार्टी अब एक बार फिर से अपने संगठन को बड़ा करने में लग गई है। भारतीय जनता पार्टी, जिसके बारे में हमेशा ये कहा जाता है कि भारतीय जनता पार्टी के लोग चुनाव के दौरान भी सक्रिय रहते हैं और चुनाव के बाद भी, सरकार बनाने के साथ ही वो फिर अगली पंचवर्षीय योजना पर काम शुरू कर देते हैं। मैं आपसे सारी बात का जिक्र इसलिए कर रहा हूं कि भारतीय जनता पार्टी के सदस्यता अभियान को धार देने के लिए भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष पंडित मोहनलाल कौशिक, मोहनलाल बड़ौली आज तीन जिलों के प्रवास पर रहे। नूह में गए, पलवल आए और उसके बाद में फरीदाबाद गए। तीनों जिलों में उन्होंने कार्यकर्ताओं को संदेश दिया, मूल मंत्र दिया कि संगठन सबसे बड़ी शक्ति है। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष मोहनलाल बड़ौली ने कहा कि 33 लाख कार्यकर्ता थे हमारे पहले, प्राथमिक कार्यकर्ता, और अब उनका कहना है कि अब जो इस बार जो सदस्यता अभियान चल रहा है इसका लक्ष्य रखा गया है 33 लाख से बढ़ा करके इसमें 17 लाख और जोड़ करके 50 लाख कार्यकर्ता अपने भाजपा के समर समर्थक बनाने का, यानी कि भाजपा के जो प्राइमरी वर्कर्स हों, प्राथमिक कार्यकर्ता हों। आज इसी को लेकर के पलवल में थे और यहाँ आकर के उन्होंने खासकर नूह जिले में भी उन्होंने पार्टी के अंदर बागी, दागी और बगावतियों को बड़ा संदेश दे दिया। मैं आपको बताऊं, जब चुनाव चलता है तो चुनाव के अंदर तमाम पॉलिटिकल पार्टीज अपनी पार्टी के अंदर छुपी हुई काली भेड़ों से भिड़ते हैं, तो फिर बगावतियों से भी भिड़ते हैं, बागियों से भी भिड़ते हैं। चुनाव के अंदर हुआ क्या करता है कि एक नेता को टिकट मिलता है और एक विधानसभा क्षेत्र में टिकट मांगने वालों की लंबी कतार होती है। कहीं दो, कहीं तीन, कहीं चार, कहीं पाँच, कहीं दस, कहीं बीस, कहीं पचास तक कैंडिडेट होते हैं जो टिकट मांग रहे होते हैं। हरियाणा की बात भी अगर कर लें तो भारतीय जनता पार्टी का टिकट चाहने वालों की संख्या भी कोई कम नहीं थी। जहां कांग्रेस से 90 विधानसभा सीटों के लिए अप्रॉक्स 2000 लोगों ने अप्लाई किया था, आवेदन किया था, तो फिर भारतीय जनता पार्टी में भी एक एक विधानसभा सीट में दो से लेकर के और 30-40 तक टिकट के इच्छा, टिकट के चाहने वाले लोग थे। टिकट क्योंकि एक आदमी को मिलता है, वो चुनाव मैदान में होता है और बाकियों की फिर जो टिकटार्थी होते हैं उनका नैतिक दायित्व तो असल में ये होता है कि वो जिसको संगठन ने, जिसको पार्टी ने नुमाइंदा बना करके, कैंडिडेट चेहरा बना करके भेजा हो, उसके लिए मदद करें। लेकिन हुआ क्या करता है, हुआ ये करता है कि जिनका टिकट कटता है या तो वो खुलेआम चुनाव मैदान में आ जाते हैं, आमने सामने हो जाते हैं, पार्टी छोड़ देते हैं, या फिर ऐसा होता है कि वो पार्टी नहीं छोड़ते, वो कहीं ना कहीं बगावती हो जाते हैं, तो फिर उन पर पार्टी उनको निष्कासित कर देती है। छः साल का एक पुराना एक फलसफा बना हुआ है कि कारण बताओ नोटिस दिया जाता है और छः साल से के लिए पार्टी से निष्कासित।
हालांकि वापस ले लिया जाता है, इसका कोई फॉर्मूला नहीं है कि जिनको छः साल के लिए निकाला था उनका एक साल में सस्पेंशन कैंसिल कैसे कैंसिल किया जाता है। खैर, पंडित मोहनलाल बड़ौली ने कहा, भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष, उन्होंने कहा कि जिन लोगों ने पार्टी कैंडिडेट के खिलाफ चुनाव मैदान में उतर गए या जिन कैंडिडेट्स ने दूसरी पार्टी के नेताओं का झंडा थाम लिया और या फिर ऐसे लोग जो पार्टी में तो बने रहे लेकिन पार्टी में रह करके पार्टी की जड़ों में मट्ठा डालते रहे, ऐसे लोगों की पार्टी संगठन के अंदर अब खैर खबर नहीं ली जाएगी। बड़ा सख्त संदेश है मोहनलाल बड़ौली का ये। वैसे आपको बताऊं तो कुछ दिन पहले मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी ने भी कुछ इसी प्रकार की बात कही। नायब सिंह सैनी ने भी कहा कि जिन लोगों ने पार्टी प्रत्याशी के विरोध में चुनाव लड़ लिया या फिर पार्टी में रह करके बगावत की और या जिन्होंने पार्टी छोड़ करके दूसरे कैंडिडेट का दामन थामा, उनकी मदद की, उनका अब भाजपा के अंदर कोई स्थान नहीं है। और ये भी कहा कि इस पर फैसला पार्टी का आलाकमान करेगा। और मोहनलाल बड़ौली ने आज कह दिया कि जिन लोगों ने पार्टी की मदद नहीं की, जो पार्टी के कार्यकर्ता कैंडिडेट के खिलाफ रहे, उनके लिए पार्टी में कोई जगह नहीं है। सुनिए आप क्या कह रहे थे मोहनलाल बड़ौली।
कि हरियाणा प्रदेश में तीसरी बार सरकार बनने के बाद और जो अपना भारतीय जनता पार्टी का संगठन पर्व है उसके निमित्त मैं आज सभी पत्रकार साथियों के साथ, ये नौ जिला है और हमारा जिले का कार्यालय है, हमारे जिला के अध्यक्ष हमारे यहाँ से प्रत्याशी रहे, हमारे पार्टी के वरिष्ठ नेता, सबसे आपका परिचय हुआ है। और आज ये जो संगठन पर्व है भारतीय जनता पार्टी का, ये चौदह के बाद अब चौबीस में जो संगठन पर्व है, आज इसकी शुरुआत जो आपने देखी है, चौदह में भारतीय जनता पार्टी की सरकार आई, लगातार दस वर्षों तक रही और चौबीस में तीसरी बार सरकार आई। ये जो सरकार की बड़ी ताकत है, ये हमारा भारतीय जनता पार्टी का संगठन और आज विश्व की सबसे बड़ी राजनीतिक पार्टी, जिस पार्टी के पूरे देश के अंदर तेरह करोड़ सदस्य भारतीय जनता पार्टी के थे, अब 2024 में फिर दोबारा से उनका रिनोवेशन का काम, रिन्यू करने का काम, जैसे हरियाणा प्रदेश में 33 लाख भारतीय जनता पार्टी के सदस्य थे, उन सबको जहां हम रिन्यू करने का काम करेंगे वहां पर 17 लाख नए सदस्यों को भी जोड़ते हुए हरियाणा प्रदेश में 50 लाख सदस्य भारतीय जनता पार्टी से जुड़े। इस प्रकार के अभियान में हमारे हरियाणा प्रदेश के बीस हजार छह सौ उनतीस बूथ हैं। सभी बूथ के कार्यकर्ता घर घर जाके प्रत्येक 18 वर्ष से ऊपर की आयु का कोई भी महिला है, पुरुष है, 18 वर्ष से ऊपर की आयु के सभी लोगों को हम भारतीय जनता पार्टी का सदस्य बनाने का निवेदन भी करेंगे और सबके पास में भी जाएंगे। इस प्रकार का एक पूरा टारगेट सेट किया है, सभी को जिम्मेवारी दी है। बहुत सारे ऐसे नेता जो कांग्रेस में गए थे और वो सरकार भारतीय जनता पार्टी की बनने के बाद दोबारा से वापसी के लिए प्रयास में हैं, लेकिन अभी हमारा संगठन पर्व चला हुआ है, सदस्यता अभियान चला हुआ है। पटका डालकर कहीं भी पूरे हरियाणा प्रदेश में हम कोई नई ज्वाइनिंग नहीं करवा रहे हैं। साधारण सदस्यता का अभियान चला है, फिर सक्रिय सदस्यता का अभियान चलेगा, फिर हमारा संगठन का जो रचना है उसमें जिम्मेवारियां देने का काम चलेगा। और जब संगठन की पूरी रचना हमारी कंप्लीट हो जाएगी उसके बाद पार्टी उस पर विचार करेगी, तब तक जो जहां है वहीं रहेगा।
तो इसका मतलब बागियों के लिए अभी भाजपा में कोई जगह
बागियों के लिए भी जगह नहीं है, और जिन्होंने पार्टी में रहते हुए भी पार्टी की खिलाफत करने का काम किया है उसका भी हमने फीडबैक तैयार किया है। उन कार्यकर्ताओं को भी जिम्मेवारी ना मिले, इस प्रकार की योजना और रचना हमारी पार्टी की है। और पूरी तरह से पूरे हरियाणा प्रदेश में बहुत सारी सूची ऐसी बनी है कि जिन्होंने पार्टी में रहते हुए भी पार्टी के प्रत्याशी का मदद नहीं करी है, पार्टी के विरोध में काम किया है और पार्टी में भी रहे हैं, उनकी भी पहचान करते हुए, क्योंकि संगठन से जो प्रत्याशी चुनाव लड़े हैं हमने उनसे सबसे फीडबैक लिया है, जो हमारे संगठन के लोग हैं उनसे फीडबैक लिया है। और भारतीय जनता पार्टी के साथ ऐसे बहुत सारे सामाजिक संगठन भी इस चुनाव में लगे थे, जो सामाजिक संगठनों से भी रिपोर्ट हमारे पास आई है कि फला कार्यकर्ता ने कमी की है, उस कमी को भी ध्यान में रखते हुए आने वाले समय में सरकार में और संगठन में उनको कोई जिम्मेवारी ना मिले, इस प्रकार का प्रयास हम करेंगे।
तो पंडित मोहनलाल बड़ौली ने कहा है कि जो लोग पार्टी के अधिकृत प्रत्याशी के विरोध में काम कर रहे थे अब वो जहां है वहीं रहें। आपने सुना, कह रहे हैं कि जो जहां है, मोहनलाल बड़ौली कह रहे हैं कि हमारा भी सदस्यता अभियान चल रहा है, प्राथमिक सदस्य बन रहे हैं, अगले चरण में सक्रिय सदस्य बनाए जाएंगे, फिर पदाधिकारी बनाए जाएंगे, यानी कि ये पूरी प्रोसेस चलेगी। और कह दिया कि वो लोग, कई लोग ऐसे नेता हैं, मैं भी सोशल मीडिया पर आप भी देखते होंगे, मैं भी देख रहा था कि जो लोग विधानसभा का चुनाव लड़े थे पार्टी से बागी होकर के, और या फिर बगावत जिन्होंने की कि पार्टी के अंदर रहे, बड़ी अदावत के साथ बगावत की, पार्टी के अधिकृत प्रत्याशी का विरोध किया, अब वो किसी भी प्रकार से सामने आ रहे हैं। मैं आपको बता दूं कि भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के बीच इस सबको गुलदस्ता गैंग का नाम भी दिया जा रहा है कि गुलदस्ता गैंग है ये।
आपको भी बड़े अच्छे से ध्यान होगा कि विधानसभा चुनाव के अंदर बहुत बड़ी संख्या में भारतीय जनता पार्टी से नेताओं, कार्यकर्ताओं का पलायन हुआ था। जिस प्रकार की हवा और फिजा बनी थी, लोग कहते थे कि कांग्रेस की गवर्नमेंट बन रही है तो भाजपा के कई बड़े स्तंभ, बड़े नेता पार्टी छोड़ गए थे। अब वो वापसी जुगाड़ लगा रहे हैं, जुगत भिड़ा रहे हैं किस तरह से पार्टी में चले जाएं, और उनको संदेश दे दिया मोहनलाल बड़ौली ने। पंडित मोहनलाल ने कह दिया है कि जो चुनाव में खिलाफ रहे, जिन्होंने चुनाव में पार्टी छोड़ी, वो कम से कम एक साल तक तो हमारे दरवाजे पर दस्तक भी ना दें। कह दिया है कि पहले संगठन बनाएंगे, अपना अपने आपा को सब कुछ ठीक करेंगे, उसके बाद सोचेंगे उनकी जरूरत है। और एक बात एक कदम बढ़ के आगे और कह दी कि भैया अभी जहाँ हो वहीं रहो, जहाँ हो वहीं खुश रहो, वहीं की सेवा करो। जो मैं आपको बता रहा था कि ऐसे बहुत से नेता हैं कि जो अब कोई रास्ता देख रहे हैं, कुवत भिड़ा रहे हैं कि किस प्रकार पार्टी के अंदर एंट्री हो जाए, किस प्रकार से पार्टी में वापस चले जाएं। इन लोगों के अंदर वो नेता भी हैं कि जिन्होंने चुनाव के दौरान पार्टी प्रत्याशी के खिलाफ चुनाव मैदान में उतर गए। कुछ ऐसे लोग हैं कि जिन्होंने पार्टी छोड़ दी, और बड़ी संख्या में ऐसे लोग भी हैं जो पार्टी में रहे लेकिन पीठ में छुरा घोंपा। कैंडिडेट्स की और भाजपा के जो जिला संगठन की प्रदेश अध्यक्ष मोहनलाल बड़ौली ने कहा है कि हमारे पास सभी की रिपोर्ट है, जो कैंडिडेट चुनाव लड़ रहे थे उनकी भी रिपोर्ट है और जिले के संगठन की भी रिपोर्ट है। और अब कह रहे हैं कि उसी संगठन की रिपोर्ट के आधार पर फैसला लिया जाएगा कि दागियों और बागियों को पार्टी में रखा जाए या नहीं। वैसे आपको क्या लगता है कि क्या बगावतियों और दागियों को अगर पार्टी के अंदर वापस, कोई भी पार्टी हो, अगर उनको महत्व दिया जाता है तो फिर निष्ठावान कार्यकर्ताओं को क्या उससे पीड़ा नहीं होती? जिन लोगों ने चुनाव के अंदर, क्योंकि चुनाव सबसे महत्वपूर्ण हुआ करता है राजनीतिक दलों के लिए, सरकार बनाना सबसे महत्वपूर्ण पार्ट होता है, और जो ऐसे मौके पे भीतरघात करे या फिर पीठ में छुरा घोंपे और या फिर सामने आकर के पार्टी छोड़ दें, क्या ऐसे लोगों को फिर सरकार बनने पर या सत्ता में आने पर एकदम से तुरंत संगठन में स्थान दिया जाना चाहिए? और आपको क्या लगता है कि क्या भारतीय जनता पार्टी जो कह रहे हैं जो नेता कि जिन लोगों ने दागी और बागी लोग अभी हमारे दरवाजे ना आए, तो क्या वाकई उनको दरवाजे पर आने पर रोक रहेगी? और सबसे महत्वपूर्ण सवाल कि क्या ऐसे नेताओं की वजह से पार्टी का जो ग्रास रूट कार्यकर्ता होता है उसको कहीं पीड़ा होती है? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.